नमस्ते, आज एक छोटी सी कविता लेकर मैं उपस्थित हूँ। तो इस कविता में मैंने देखा है एक बूंद में अज्ञेय जी ने समुद्र से अलग हुई बूंद की क्षणभंगुरता को समझाया है। वे कहते हैं कि यह क्षणभंगुरता बूंद की है, समुद्र की नहीं। समुद्र से तो वह अलग हुई है और जो क्षण भर के लिए जब वह अलग होती है तो सूरज की ढलती हुई रोशनी में, उसकी लालिमा युक्त प्रकाश में वह रंग जाती है और यह दृश्य देखकर कवि को भारतीय दर्शन याद आता है और उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि विराट के सम्मुख, जो बहुत बड़ा है, उसके सम्मुख यह बूंद का समुद्र से अलग दिखना नश्वरता के दाग से, यानी उसकी जो एक जो शाश्वत सत्य है कि वह नश्वर होगी, तो उस से वह मुक्त हो जाती है, अपने जीवन को सार्थक करके वह मुक्त हो जाती है। और इस कविता के माध्यम से कवि ने जीवन में हर पल के महत्व को और क्षणभंगुरता को, जीवन की क्षणभंगुरता को प्रतिष्ठापित किया है। मैंने देखा एक बूंद, मैंने देखा एक बूंद सहसा उछली सागर के झाग से, सागर समुद्र, रंग गई क्षण भर में ढलते सूरज की आग से और थोड़ी देर में ढलते हुए सूरज की लालिमा में रंग गई। मुझको दिख गया, कवि को क्या दिख गया? सूने विराट के सम्मुख, विराट यानी बहुत बड़ा, या भारतीय दर्शन में हम देखें तो ब्रह्मा के लिए है, ब्रह्म के लिए। हर आलोक छुआ अपनापन, आलोक प्रकाश रोशनी है, उन्मोचन, उन्मोचन मुक्ति पाना नश्वरता के दाग से। जो नाश हो जाएगा, नाशशीलता है, जो नाशवान है, जिसका नाश होना तय है, वह उसके दोष से, दाग से, दोष से मुक्त हो जाता है। तो यहाँ हम देखें कि जो प्रसंग है वह इस प्रकार होगा कि कवि ने कविता के माध्यम से जीवन में क्षण के महत्व को और क्षण भंगुरता को प्रतिष्ठापित किया है। बूंद जब तक समुद्र के अंदर रहती है, समुद्र में रहती है, तब तक तो उसका कोई अस्तित्व नहीं होता, किंतु जैसे ही वह अलग होती है और सूरज की रोशनी में रंग जाती है, वह सार्थक हो जाती है। तो यहाँ जो प्रतीकों का प्रयोग किया है, उन प्रतीकों के हम दो तरह से अर्थ निकालते हैं। तो जो सागर है उसका हम अर्थ समाज के रूप में भी देख सकते हैं और बूंद का अर्थ हम व्यक्ति के रूप में। तब हम ये कहेंगे कि व्यक्ति अपने क्षणिक नश्वर जीवन को भी बूंद की तरह अनश्वरता और सार्थकता प्रदान कर सकता है। उसका प्रत्येक क्षण कीमती है और हर क्षण के मूल्य को उसे समझना चाहिए, क्योंकि एक क्षण के कारण भी व्यक्ति की जीवन दिशा या दशा बदल सकती है। इसलिए व्यक्ति और समष्टि, समष्टि में जो सब कुछ है, और व्यक्ति और समष्टि के इस तथ्य में कवि ने भारतीय जीवन दर्शन और आत्मा परमात्मा के संबंध को भी बताया है। कैसे? अब उस अर्थ को हम देखते हैं कि कवि कहता है कि एक बूंद का सागर से अलग होने का अर्थ है अब उसका नष्ट होना तय है, उसका अस्तित्व खत्म हो जाएगा और वह जल्द ही नष्ट हो जाएगी। तो बूंद सागर से अलग होकर स्वयं नष्ट हो जाती है, परंतु सागर नष्ट नहीं होता, वो समष्टि है। और सागर से कवि का आशय हम अगर भारतीय जीवन दर्शन से लगाएं तो यह ब्रह्म से है, जहां से बूंद रूपी जीव थोड़े समय के लिए अलग होता है और कुछ रंगीन पल व्यतीत करके नश्वरता को प्राप्त हो जाता है, अर्थात मुक्ति को प्राप्त हो जाता है। सागर की एक बूंद लहरों से टकराती है, जो लहरें उठती हैं तो झाग उठते हैं उसकी, उसके पानी में, तो उनसे ही तो वह निकली है। तो सागर की एक बूंद लहरों से टकराकर ऊपर उछलकर अलग हो जाती है और सूरज की जो लालिमा युक्त रोशनी है उसमें रंग ले लेती है, उसमें रंग जाती है और उसके बाद फिर वह सागर में समा जाती है। तो यह एक क्षण अस्त होते हुए सूरज की आग में रंग कर समाप्त हो जाना उसे नश्वरता के दोष से मुक्त कर देता है, अर्थात अब वह मुक्त हो जाती है, मुक्ति मिल जाती है उसको। और इस प्रकार हम कह सकते हैं कि क्षणभंगुर जीवन जो मनुष्य का है उसे भी परब्रह्म के प्रकाश से प्रकाशित करके मनुष्य को नश्वरता अर्थात मृत्यु के भय से मुक्ति पा लेनी चाहिए। तो यह इस तरह से इस कविता का भावार्थ होगा। और शिल्प सौंदर्य अगर हम देखें तो यहाँ पर खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है और यह मुक्त छंद कविता है, छंद मुक्त कविता है और तत्सम शब्दावली का प्रयोग है, बिंबों का प्रयोग किया गया है, प्रतीकों का बूंद जो है वो व्यक्ति का प्रतीक है और सागर पर ब्रह्म का प्रतीक है या समाज का प्रतीक है। antra bhag 2 की सभी कविताएं जो बच गई हैं, सिर्फ चार कविताएं और बची हैं, तो उनको मैं चौदह जनवरी से पोस्ट करना शुरू करूंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।